हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका फ्रेंड kapil gargi. सो आज हम बात करेंगे decimals में एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन की, राइट। सो अब स्टार्ट करते हैं। देखिए, थोड़ा बहुत इसके बारे में हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं, बट स्टिल सबसे पहला काम टर्म्स लाइक होनी चाहिए। अब लाइक टर्म्स का क्या मतलब है? मतलब अगर आप कोई भी नंबर ले रहे हो, जैसे अगर मैं इस फर्स्ट वाले की बात करूं 0.0007 है जैसे। अच्छा, एडिशन है, कोई भी पैटर्न चूज कर सकते हो, अप डाउन, राइट। इसमें कितनी है आप देखिए, 1 2 3, 3 डिजिट्स है आफ्टर डेसिमल। अच्छा, इसमें देखिए, इसमें एक ही है और इसमें आफ्टर डेसिमल 1 2 2 है। तो हमें क्या चाहिए? मैक्सिमम, जितना मैक्सिमम है उतने तक सबको बनाना है जो कम है। सेम अगर मैं डेसिमल से लेफ्ट साइड की बात करूँ तो यहाँ पे डबल है, यहाँ सिंगल है, यहाँ सिंगल है, तो बाकियों को भी या तो डबल बनाओ, नहीं तो जो डबल वाला है उसको सबसे ऊपर रखो। ये लेफ्ट साइड के लिए कंडीशन होती है बस। तो अगर मैं बात करूँ तो ये आ जाएगा आपके पास, तो ऐसा करते हैं पहले हम उसी को लिख लेते हैं, 30.08। अच्छा, आफ्टर डेसिमल आपके पास 3 डिजिट्स है, तो एक जीरो यहाँ पे बढ़ा दीजिए, राइट, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा उससे। नेक्स्ट 8.5 वाला लिखते हैं। अब इसमें एक है, चाहिए हमें 3, दो जीरोस लगा दो। नेक्स्ट 0.007, ताकि वो सब इसको मैच कर जाए, राइट। अब हम करेंगे ऐड 7 8 5.83, सिंपल सिंपल एडिशन है आपकी। नेक्स्ट बात करते हैं। अब देखिए अगेन डेसिमल के बाद 3 डिजिट्स हैं, इसमें तो है ही नहीं और इसमें एक है, तो उन सबको हमें 3 के इक्वल बनाना है, 3 डिजिट्स के इक्वल डेसिमल के आफ्टर। अच्छा, सबसे बड़ा नंबर है आपका 15, सो 15 पॉइंट कितने चाहिए मेरे को, 3 डॉट। नेक्स्ट नंबर है मेरे पास 13.8 है, दो जीरोस चाहिए। और उसके बाद लास्ट है मेरे पास 0.632। अब इन सबको हम एड अप करेंगे, 2 3 8 plus 6 that is 14, 1 carry, 5 plus 3 8 plus 1 9, 1 plus 1 2। So your answer is 29.432, right. So the next one is again, अब पहले सबसे बड़ा नंबर लिखेंगे हम और वो बड़ा नंबर डिसाइड होगा आपके लेफ्ट साइड की डिजिट से। So that is 280.69 point. Next 25.2 है और एक जीरो साथ में और कैरी होगी, और ये है 38, तो इसके साथ कोई भी डेसिमल नहीं है, 0.00।
राइट। अब इसको एडअप करेंगे, 9, 6 plus 2 that is 8, decimal, 5 plus 8 that is 13, 1 carry, 8 plus 2 10, 10 plus 1 11, 11 plus 3 14, 1 carry, 2 plus 1 that is 3, right. So now moving towards our next slide. So हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jyoti travelled 15 kilometre 268 metre by bus, right, 7 kilometre 7 metre by car and 500 metre on foot in order to reach her office. Jyoti को अपने ऑफिस तक जाने के लिए ये तीन डिस्टेंसेस कवर करनी पड़ती है by different different mediums, car, bus and by foot, right. So आपको क्या चाहिए, how far is her office from her residence, उसके घर से उसका ऑफिस कितनी दूर है, तो हमें एक तरह से टोटल डिस्टेंस निकालनी है। तो अच्छा, दूसरी बात आपको याद होगा लास्ट वीडियो में हमने ये क्वेश्चंस किए थे कन्वर्ट करने के। आपको क्या करना है, एक हायर में कन्वर्ट कर देना है, या तो लोएस्ट में या तो हाईएस्ट में। हम क्या करेंगे, इसमें हाईएस्ट में कन्वर्ट कर देंगे क्योंकि डिस्टेंस हम जनरली किलोमीटर्स में ही मेजर करते हैं, राइट। अब आपके पास <clears throat> 1 kilometre है तो 1 किलोमीटर में आपके 1000 मीटर्स होते हैं, और अगर मैं बात करूं 1 मीटर में कितने किलोमीटर्स हैं तो that is 1 by 1000 metre, तो सॉरी किलोमीटर, राइट। तो अब पहले क्या करेंगे हम, ये आपके पास जैसे 15 किलोमीटर, इसको नहीं चेंज करेंगे हम, और उसके साथ जो है आपके पास 268 मीटर, इसको हम कन्वर्ट करेंगे 268 मीटर को किलोमीटर में, तो वो कैसे होगा। अच्छा, एक चीज मैंने आपको और बताई थी पहले कि जब सेम यूनिट्स हो जाएं, जैसे मैं इसमें अब बनाने लगा हूं 268 बाय 1000 और ये किलोमीटर, तब आप इनके बीच में एडिशन का सिंबल डालते हो, राइट। सो अब देखिए ये हो गया 15 किलोमीटर और इसको डेसिमल में कन्वर्ट करना है, 108 की, 106 की, 102 की और 1 का डेसिमल। सो ये बना आपका 0.268 किलोमीटर। इनको अगर मैं एडअप करूं तो मेरे पास क्या बचेगा, 15.268 और that is in kilometre, right. इसी तरह हम इसको कन्वर्ट करेंगे 7 किलोमीटर 7 मीटर को, तो देखिए चलो 7 किलोमीटर तो हमारा एज it is रह गया, प्लस वो हो जाएगा आपका 7 बाय 1000 मीटर, और मैं इसको डायरेक्टली लिख देता हूँ, चलो एक बार लिख देते हैं, और ये किलोमीटर है सॉरी, प्लस ये डेसिमल्स ऊपर चले जाएंगे, मतलब एक जीरो की 7 होगी, बाकी दो जीरोस ऊपर कैरी होगी, 7 kilometre. तो ये आपका नंबर बना 7.007 kilometre. And the last one, वो तो खुद ही मतलब पहले ही मीटर में है तो उसको तो easy है एक तरह से कन्वर्ट करना। आप इसके नीचे क्या लिख दोगे, 1000, और ये बन जाएगा आपका किलोमीटर, राइट। आप ऐसे काटना है ऐसे काट दो, इस जीरो का 5 गया और यहाँ डेसिमल आ गया, तो ये बना 0.500 किलोमीटर। सो यहाँ लिख लेते हैं उसको भी 0 पॉइंट, और थोड़ी यहाँ पे स्पेस बनाएंगे हम, तो this is 0.500 kilometre. अब इनको करना हमने एडअप, क्योंकि हमें टोटल डिस्टेंस चाहिए कितनी है। 8 + 7 that is 15, 1 carry, 6 + 1 7, 2 + 5 7, 5 + 7 12, 1 carry, 1 + 1 2। So total distance between Jyoti's office and her residence is 22.775 kilometer, right? So अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। Satish bought 3 meter 20 centimeter cloth for his shirt and 2 meter 5 centimeter cloth for his trouser. Find the total length of cloth bought by him, right? तो जी देखिए अब क्या करना है, पहले तो कन्वर्ट करेंगे, मीटर सेंटीमीटर है तो हम इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे, अगेन यहाँ पे भी मीटर में कन्वर्ट करेंगे और दोनों की टोटल लेंथ निकाल देंगे। That is simple. चलो हम यहाँ पे कर देते हैं पहले कन्वर्जन। 3 मीटर प्लस, अच्छा याद होगा आपको 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, सो 1 सेंटीमीटर में आपके कितने मीटर्स हुए, 1/100 मीटर्स। सो ये हो जाएगा 20/100 मीटर, राइट। decimals में अगर हम उसको लिखते हैं तो ये आ जाएगा आपका प्लस 0 से ये 0, 2 से 2 और 0 से 2, और यहाँ पर डेसिमल लग गया, सो 0.20 मीटर और टोटल हो गया 3.20 मीटर, राइट। <clears throat> यहाँ लिख लेते हैं उसको 3.20 मीटर। नेक्स्ट 2 मीटर 5 सेंटीमीटर, अब इसका देखते हैं, यहाँ पे थोड़ी सी स्पेस बनाएंगे हम। अच्छा जी देखिए हमारे पास है 2 metre 5 centimetre, again same 2 metre plus 5/100 metre, ये हो गया 2 मीटर प्लस 0.05 हो जाएगा ये, और ये टोटल अगर आप इसको एडअप करोगे तो 2.05 मीटर। तो अब इसको यहाँ पे ऐड करेंगे हम, तो जी देखिए 5 2 3 + 2 that is 5। So total अगर सतीश को कितनी लेंथ चाहिए क्लोथ की, that is 5.25 metre, right. So now moving towards our next question. अब देखिए पहले हमने किया एडिशन, अब करेंगे हम सब्ट्रैक्शन। <clears throat> आपको सब्ट्रैक्शन का रूल पता होगा, अगर वो स्टेटमेंट फॉर्म में लिखा है, जो फ्रॉम से पहले लिखा होता है उसको बाद में लिखते हैं। लाइक ऐसे बनेगा आपका 20.75 माइनस 18.25, राइट। ये है सब्ट्रैक्शन का रूल। अच्छा, सब्ट्रैक्शन के नियम वही रहेंगे आपके जो हैं कि पहले ऊपर बड़ा नंबर आएगा 20.75, और इसमें दोनों लाइक टर्म्स है तो हमें ज़्यादा कुछ मेहनत करने की जरूरत नहीं है, इसमें सिंपल सब्ट्रैक्शन होगी। 0 7 minus 2 that is 5, और ये यहाँ से कैरी होगा, ये 1 रह गया, ये 10 बना, 2, और ये तो आपका 0 ही आया। तो इन दोनों का डिफरेंस कितना है 2.50, राइट। नेक्स्ट देखते हैं। अब आपके पास है दोनों किलोमीटर्स में है, बढ़िया है। अच्छा, वही फ्रॉम से जो पहले वाला है उसको बाद में लिखेंगे, तो ये ऐसे लिखा जाएगा आपका 5.206 किलोमीटर माइनस 2.051, तो आपके पास आ गया 5.206 और नीचे आया 2.051। सब्ट्रैक्ट करेंगे, 6 minus 1 that is 5, यहाँ से कैरी होगा आगे, so 10 minus 5 that is 5, ये 1 as it is, 0.5 minus 2 that is 3 and that is in kilometre, और पहले वाला रुपीज में था आपका, ठीक है। ये लास्ट वाला आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और ये केजी में ही है आपका, राइट। इतना केजी, इसको सब्ट्रैक्ट करना है इसमें से, तो ये ऊपर रहेगा माइनस ये। सो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्टेटमेंट फॉर्म में है। Rohit travels 20 kilometre 50 metre every day, right. Out of this he travels 10 kilometre 200 metre by bus and the rest by auto. How much distance does he travel by auto? अच्छा जी, अब देखिए जरा ध्यान से, टोटल डिस्टेंस जो रोहित कवर कर रहा है that is 20 kilometre 5 metre, right. अच्छा, और उसके बाद वो कह रहा है उसने बस से इतनी डिस्टेंस कवर करी, आउट ऑफ this इसमें से इतनी वो बस से कर चुका है और रेस्ट जितनी भी बच गई, क्योंकि देखो ये 20 है ये 10 है, तो कुछ तो बचेगा ना, तो जितनी वो बची है डिस्टेंस वो उसने ऑटो से कवर करी है। तो अब वो पूछ रहे हैं कि भाई ऑटो से कितनी कवर करी है, तो सिंपल सा केस है, <clears throat> इतनी चीज है, इतनी चीज निकाल दी, ये चीज बचेगी तो ये निकलेगी, मतलब सब्ट्रैक्ट अलग कर रहे हो आप उसमें से, सो that is subtraction, ठीक है जी। तो आपके पास पहले पहले हम कन्वर्ट करेंगे, <clears throat> आपके पास है 20 किलोमीटर 50 मीटर, यस।
बात हम कर चुके हैं कि 1 किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, that is 1000। सो हम इसको कन्वर्ट कर रहे हैं तो एडिशन में लिखेंगे ओवर 1000 किलोमीटर। ओके, और ये अगर इसको कन्वर्ट करते हैं तो ये हो गया 20 किलोमीटर प्लस ये हो जाएगा आपका 0.050 किलोमीटर, क्योंकि नीचे 3 जीरोज हैं, ऊपर डिजिट्स 2 हैं, तो एक जीरो हमने ऊपर कैरी कर दी, राइट। और इसको एडअप करके अगर हम बनाएं तो हमारा बनेगा 20.050 किलोमीटर। ठीक है, अब दूसरी वाली देखते हैं, उसको भी कन्वर्ट करना पड़ेगा हमें। सो that is 10 kilometre और 200 मीटर ये है आपके पास। सो इसको लिखेंगे हम 10 किलोमीटर प्लस 200 ओवर 1000। अब इसमें पूरी पूरी डिजिट्स है ऊपर, सो डेसिमल आपका डायरेक्ट 2 से पहले आ जाएगा, plus 0.200 and that is kilometre. 200 है आपका, मतलब 200। अगर मैं इसको यहाँ लिखता हूँ तो ये बनेगा आपका 10.200 किलोमीटर। अब हमें करना क्या, इनका डिफरेंस चाहिए हमें, क्योंकि हमें बताना है कि जो बची हुई डिस्टेंस है वो ऑटो से कवर्ड है तो वो कितनी है। तो हम इनका डिफरेंस निकालेंगे। 0 5, ओके, 0 में से 2 आपका सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, यहाँ पे भी 0 है, मैं यहाँ से भी नहीं कैरी कर सकता, तो इस 2 से हम कैरी करेंगे। ये रह गया 1, ये बना 10, और ये 10 में से आपने कैरी करना है तो ये हो गया 9 और ये बन गया आपका 10, right. So 10 minus 2 that is 8 point, ये आपका 9 एज it is आ गया और 1 minus 1 that is 0। So out of 20 kilometre 50 metre कितने डिस्टेंस वो कवर करेगा आपके ऑटो से। इसको भी अगर मैं इस फॉर्म में लिखूं जैसे इन्होंने लिखा हो तो क्या बनेगा आपका 9 किलोमीटर, जो डेसिमल से पहले उसके साथ बड़ी यूनिट दे दो, एंड क्योंकि ये तीनों हैं तो इसको आप क्या लिखोगे डायरेक्टली 850 मीटर। सो इतनी जो डिस्टेंस है वो आपकी ऑटो से कवर करेगा, right. So now moving toward our next question. Arjun bought a book for rupees 35.65, means 35 rupees and 65 paise. He gave rupees 50 to the shopkeeper. How much money did he get back from the shopkeeper? उसने 50 दे दिए शॉपकीपर को और उसमें से अब क्या करेगा वो शॉपकीपर 35.65 जो बुक का कॉस्ट है वो निकाल लेगा, मतलब अलग कर देगा और आपके पास जो बचेगा वो आपको वापस कर देगा। तो मीन्स निकाल देगा, वापस कर देगा, उसमें से टोटल में से उसका मतलब सब्ट्रैक्शन हो रही है।
तो देखिए आपके पास है ये, तो चलो 50 है, अच्छा ये तो पहले ही कन्वर्टेड है हमारा, हमारे लिए काम करने के लिए है ही नहीं यहाँ पे ज़्यादा कुछ। तो ये आ गया आपके पास रुपीज़ 50 पॉइंट। अब हमें पॉइंट लगाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे जो दूसरी आपकी टर्म है उसमें ज़ीरो, मतलब डेसिमल के बाद आपके पास दो डिजिट्स है, तो दो जीरोस मुझे यहाँ पे चाहिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, as it is. So 35.65। अब हमें निकालना है इनका डिफरेंस। ठीक है जी, डिफरेंस निकालते हैं। ओके, अब सबसे पहले यहाँ ज़ीरो है, ज़ीरो में से 5 नहीं जाएगा, अगेन यहाँ भी है नहीं जाएगा, यहाँ भी है नहीं जाएगा, तो मुझे इस 5 से कैरी करना पड़ेगा एक एक करके। कैरी किया, यहाँ 10 हो गया, ये गया आपका 9 आ गया, ठीक है, यहाँ कैरी हुआ कट गया, यहाँ 9 आ गया, यहाँ 10 हो गया। सो अगर मैं 10 में से 5 अब सब्ट्रैक्ट करूँ तो मेरा बचेगा 5, 9 में से 6 3, 9 में से 5 that is 4, and 4 में से 3 अगर गया तो 1। सो शॉपकीपर अर्जुन को कितने रुपीज वापस करेगा, 14.35, राइट। सो इसी के साथ हमारी decimals में एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन भी खत्म हुई और इसी के साथ डेसिमल चैप्टर कंप्लीट हो गया आपका। नेक्स्ट वीडियो में हम 9th chapter की बात करेंगे। So see you in the next video.